हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके laptop या फिर computer में photo होती है, जो आपकी इमेजेस होती हैं, वो open नहीं हो रही है, चालू नहीं हो रही है, खुल नहीं रही है, तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सही करें। वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप यहाँ पर स्टार्ट बटन पर आ जाएं, इसे क्लिक कर लें। यहाँ पर आपको सर्च करना है S E T T I N G settings और इसे open कर लेना है। इसके बाद इस तरीके से पेज open होगा। आपको यहाँ पर ऐप्स यानी एप्लीकेशन मैनेजर में आ जाना है। यहाँ आप देख पाएंगे ऐप्स एंड फीचर्स, ठीक है, इस पर क्लिक कर लें। अब आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पर आप अपनी माइक्रोसॉफ्ट फोटोज़ की एप्लीकेशन को ढूंढ लेना है। यहाँ पर आप थ्री डॉट पर आए, इस पर क्लिक करें, एडवांस ऑप्शंस नजर आएगा, इस पर क्लिक करें, नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लें। यहाँ आप देख पाएंगे रीसेट और रिपेयर का ऑप्शन, दो ऑप्शन देख पाएंगे। पहले आप रिपेयर कर लें और रिपेयर होने के बाद चेक करें आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या फिर नहीं। अगर नहीं होती है तो यहाँ पर रीसेट पे क्लिक कर दें। इससे आपकी जो photo ऐप की एप्लीकेशन है वो डिफ़ॉल्ट कंडीशन में आ जाएगी और जो भी बग या कोई प्रॉब्लम होगी वो यहाँ से सही हो जाएगा और इसके बाद आपकी जो भी फ़ोटोज़ की एप्लीकेशन है वो वर्क करने लगेगी।